नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय से संबंधित एक अपडेट वीडियो लेकर फिर से आप सभी के सामने हाजिर हूं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, टोटल चौदह कोर्स के रिजल्ट जारी हो चुके हैं। साथ ही मैं CBS की पूरी जानकारी देने वाला हूं। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि CBS से कुछ जानकारी जिसमें आपका फॉर्म कब चालू है और कैसे प्रोसेस करते हैं उसके बारे में, लेकिन अभी मैं इस वीडियो में इस रिज़ल्ट के साथ साथ ये भी बताने वाला हूँ इनका जो ब्राउज़र है उसको आप डाउनलोड कैसे कर पाएंगे। साथ ही इस सिलेबस के बारे में कुछ कमेंट्स आया हुआ था, तो CBS में एंट्रेंस एग्ज़ाम दिलाने के लिए आपको उसका सिलेबस क्या रहेगा उसके लिए भी मैं यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ कि एडमिशन लेने का प्रोसेस क्या होगा। तो पूरे डिटेल की हम बात करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सभी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें और Whtasapp Group से हमारे जुड़ जाएं ताकि आपको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों चलिए चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजल्ट जो है वो जारी हुआ था। CBS में जितने भी सेवन सेमेस्टर, फिफ्थ सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर के रिजल्ट जारी हो चुके हैं, जिसमें यहाँ पर आप देख सक रहे होंगे कि हंड्रेड परसेंट रिजल्ट और एटी थ्री परसेंट रिजल्ट रहा है। साथ ही एम ए छत्तीसगढ़ी वालों का, एम सी ए सेमेस्टर वालों का, B A L L B fifth year वाले इंटर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम का, बी एड स्पेशल एजुकेशन का आया हुआ है, एम ए होम साइंस का आ चुका है सेमेस्टर फर्स्ट का। ठीक है, आप अपना रिजल्ट देखिए, ये पीडीएफ आया हुआ है जिसमें आपको रोल नंबर फाइंड होगा, ठीक है, और उसके माध्यम से आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही बी ए एल एल बी वालों का एल एल एम है, B pharmacy, M M S C chemistry, M S C mathematics जो फर्स्ट सेमेस्टर आया, थर्ड सेमेस्टर कुछ दिन बाद आ जाएगा। इसके बाद एम कॉम का भी फर्स्ट सेमेस्टर आया हुआ है, थर्ड सेमेस्टर कुछ देर बाद, कुछ दिनों बाद आने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि रिजल्ट चौदह कोर्स, टोटल आठ से चौदह कोर्स के यहाँ पर रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। साथ ही मैं आपको बताने वाला हूँ कि CBS का क्या डिटेल है। तो यहाँ पर CBS के डिटेल के लिए आप चलते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पीडीएफ है, इसमें आपको CBS centre for basic science screening test 2022 बोलते हैं इसको, एंट्रेंस नहीं बोला जाता, स्क्रीनिंग बोला जाता है। तो आपको ये ब्राउज़र है उसको डाउनलोड करने के लिए और ये जो रिजल्ट का पीडीएफ है वो डाउनलोड करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है, जहां से आप उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो हम आपको इसको बारीकी से आपको बताते हैं कि कैसे आप बाईस तेईस में एडमिशन ले सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पा-, पाँच साल का जो है इंटीग्रेटेड कोर्स होता है, जिसमें कि तीन साल आपका ग्रेजुएशन और दो साल पीजी का इंक्लूडेड रहता है, तो टोटल पाँच साल रहता है। चाहे तो आप तीन साल करके इसे छोड़ सकते हैं और दो साल को नहीं करेंगे तो भी चलता है, और दोनों करेंगे तो आपको पाँच साल में ये कोर्स कंप्लीट होता है। इसके बाद एक अच्छा चीज़ यहाँ पर यह है कि पाँच हज़ार रुपये है ना प्रति माह जो है इसमें स्कॉलरशिप के रूप में दी जाती है, फीस कम रहता है। और साथ ही बाद में यहाँ पर आ, समर प्रोजेक्ट के लिए आपको बीस हज़ार रुपये एक साल में दिया जाता है। तो ये पाँच साल तक पाँच हज़ार रुपये मिलता है, तीन साल तक करेंगे तो तीन साल तक मिलेगा और बीस हज़ार रुपये पर ईयर मिलेगा आपको अगर आप जो है यहाँ पर समर प्रोजेक्ट में काम करते हैं तो। ठीक है, आप इस इसके माध्यम से फॉर्म आप भर सकते हैं। एडमिशन के लिए क्राइटेरिया क्या है आप देख सकते हैं, ट्वेल्थ पास होना चाहिए आपका, उसमें आपको subject biology, chemistry, mathematics, physics, इसमें से कोई भी कॉम्बिनेशन होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आप नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर कि और एस सी एस टी यहाँ पर 50% रिक्वायरमेंट दिया रहता है, एग्रीगेट के लिए 50% चाहिए उनको, 55% चाहिए, ठीक है। इसके बाद आगे एज लिमिट की बात करें तो आप देख सकते हैं age limit shall be as per norms of the department of higher education government of Chhattisgarh के उस नियम के हिसाब से रहेगा। यहाँ पर देख सकते हैं सीट कैसे रिजर्व किया गया है, बीस सीट, चालीस सीट जो है टोटल है यहाँ पर, जिसमें 20 सीट जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो वालों के लिए है और 20 सीट जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स वालों के लिए। S C, S T, O B C तीनों के लिए और जनरल के लिए भी यहाँ पर सीट रिजर्व कर दी गई है। यहाँ पर आगे हम बात करेंगे एग्जामिनेशन रूल्स, आप डिटेल इसमें सब पढ़ लेंगे, ठीक है, कि क्वेश्चन टाइप कैसे आएगा। तो पार्ट ए कंपलसरी आ रहा है और पार्ट बी जो है ऑप्शनल आ रहा है, ठीक है। Part A compulsory shall carry question on physics and chemistry. First वाला जो पार्ट रहेगा उसमें फिजिक्स के और केमिस्ट्री के क्वेश्चन आएंगे और पार्ट बी जो ऑप्शनल रहेगा उसमें मैथमेटिक्स और या तो फिर बायोलॉजी, जो जिस ग्रुप का है उसमें करेगा, ठीक है। यहाँ पर डेढ़ सौ मार्क्स के यहाँ पर क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर लिखिए मार्किंग स्कीम, इसमें आपको बोल रहा है correctly answered question will earn one mark, तो एक नंबर आपको मिलेगा। डेढ़ सौ प्रश्न रहेगा यहाँ पर, ठीक है, एक से डेढ़ सौ तक देंगे और नो नेगेटिव मार्किंग रहेगा यहाँ पर, तो कोई भी नेगेटिव मार्क नहीं है। क्वेश्चन पेपर आपका यहाँ पर लैंग्वेज क्या रहेगा, इंग्लिश रहेगा या हिंदी रहेगा, दोनों बाइलिंगुअल रहेगा, ठीक है, दोनों रहेगा। इसके बाद सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में आप देखिएगा लिखा हुआ है N C E R T, C B S E या C G board science syllabus of class eleventh twelfth, the detail syllabus for the C B S E S T is provided in annexure two. तो आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो N C E R T, C B S E या फिर सी जी बी एस ई के आप बुक्स पढ़ सकते हैं, या फिर आपको नीचे यहाँ पर दिया गया हुआ है सिलेबस, जिसको मैं अभी नीचे दिखाऊंगा। फॉर्म भरना चाहते हैं तो जनरल ओबीसी कैंडिडेट एक हज़ार रुपये ऑनलाइन फीस, एस सी एस टी वालों के लिए साढ़े पाँच सौ रुपये, ठीक है, नॉन रिफंडेबल रहेगा आपके यहाँ पर चयन हो या ना हो। नीचे यहाँ पर ये डिटेल दिया हुआ है कब से कब आपका फॉर्म भराएगा, क्या क्या शेड्यूल है, इंपॉर्टेंट डेट्स दिया हुआ है। इसके बाद नीचे हम चले जा रहे हैं जहाँ पर आपको सिलेबस दिखाना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेबस दिया हुआ है CBS स्क्रीनिंग टेस्ट, ठीक है, यहाँ पर दे दिया हुआ है, बायोलॉजी का दे दिया हुआ है, उसके बाद फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ये चारों का दिया हुआ है। जो जिस स्ट्रीम वाले हैं वो उस, उस स्ट्रीम के सिलेबस के हिसाब से आप पढ़ सकते हैं। तो ये था डिटेल, ठीक है। और फॉर्म को भरने के लिए आपको कहाँ जाना है, तो W W W dot P R S U U N I V dot I N इस वाले वेबसाइट के थ्रू जाना है। तो दोस्तों ऐसे ही कंटिन्यूड अपडेट और डिटेल जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं और साथ ही हमारे पास जो बने हुए ग्रुप हैं, यहाँ पर तीन ग्रुप ऑलरेडी बन चुके हैं जिसमें छात्र जो है कंटिन्यू जुड़ भी रहे हैं। अपडेशन ग्रुप है यहाँ पर कि डायरेक्ट व्हाट्सअप में आप सभी को जानकारी दे दी जाएगी। तो फिर आपको जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप इस ग्रुप में अभी जुड़ जाएंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Lakshansh coaching classes.